Welcome to Inspire Physics classes friends. दोस्तों आज हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए ग्रेविटेशन यानी गुरुत्वाकर्षण के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, जो क्वेश्चन दोस्तों आपकी पहले की एग्जाम में पूछे हुए हैं और अब आने वाली एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों आप हमारे इन सभी क्वेश्चनों को सोल्व करें। यदि आप इन क्वेश्चनों को सोल्व करते हैं तो आपकी फिजिक्स की तैयारी बहुत अच्छी जाएगी और ये क्वेश्चन आपकी एग्जाम में दोस्तों ज़रूर हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हमारे ग्रेविटेशन यानी गुरुत्वाकर्षण के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज़ का पार्ट नंबर वन है और देखते हैं इसका पार्ट नंबर वन का पहला क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि गुरुत्वाकर्षण बल है प्रतिकर्षण बल, स्थिर वैद्युत बल, संरक्षी बल या असंरक्षी बल। यानी दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि जो जो ग्रेविटेशन फोर्स होता है वो रिपल्सिव हो, जा, हो जाएगा या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स या कंजर्वेटिव या नॉन कंजर्वेटिव। इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। याद रखना जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो एक संरक्षी बल होता है। दोस्तों संरक्षी बल वे बल होते हैं जिन बलों के द्वारा किया गया जो कार्य होता है वो केवल अंतिम एवं प्रारंभिक बिंदुओं पर ही डिपेंड करें, बल्कि दोस्तों असंरक्षी बल होता है उसके अंतर यानी कि अंतर्गत वे बल आते हैं जिसके द्वारा जो किया गया कार्य होता है वो अंतिम एवं प्रारंभिक बिंदुओं पर डिपेंड न होकर के जो पथ होता है उस पर डिपेंड करता है। तो इस प्रकार से गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो हमारा एक संरक्षी बल होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब आपके लिए आज का सेकंड क्वेश्चन है, यानी ग्रेविटेशन के सेकंड क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि अंतरिक्ष यानों में पृथ्वी की परिक्रमा करते समय भारहीनता अनुभव होने का कारण है। यानी दोस्तों हमारे जो अंतरिक्ष यान होते हैं उसके अंदर यदि अपन परिक्रमा करते समय दोस्तों यानी भारहीनता अनुभव करते हैं वो किसके कारण करते हैं। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिरना। यानी दोस्तों जब अंतरिक्ष यान होते हैं वो पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिरते हैं तो दोस्तों हम जानते हैं जब कोई भी वस्तु मुक्त रूप से गिरती है तो उसका जो गुरुत्वीय त्वरण है यानी दोस्तों उसका जो भार होता है वो जीरो होता है, यानी दोस्तों गुरुत्वीय त्वरण इस पर जीरो लागू होता है। तो इसके कारण इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाले पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिरना। और हम जानते हैं यदि कोई वस्तु मुक्त रूप से गिरती है तो उस समय उसका भार जीरो होता है, यानी कि इसके अंदर हम भारहीनता की अनुभव करेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आपके लिए आज का सेकंड यानी थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि समुद्र में उठने वाले ज्वार का कारण क्या होता है। यानी दोस्तों हमारे जो समुद्र होते हैं उसका दोस्तों जो जल होता है वो यानी ऊपर उठता है, इसी को अपन यानी जो घटना होती है उसको ज्वार कहते हैं। और दोस्तों यह किस कारण होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी चंद्रमा का पृथ्वी पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल। यानी दोस्तों हमारी जो पृथ्वी होती है इसके चारों ओर एक चंद्रमा यानी अपनी परिक्रमा में गति करती है। दोस्तों जो चंद्रमा एवं पृथ्वी का जो मध्य यानी जो आकर्षण बल होता है उसी के कारण दोस्तों पृथ्वी का जल है वो ऊपर उठता है। और यदि जो पृथ्वी का जल ऊपर उठता है उसी को अपन ज्वार कहते हैं। तो जो ज्वार का कारण होता है वो क्या होता है कि चंद्रमा का पृथ्वी पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए हमारा आज का फोर्थ क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम जी का प्रायोगिक मान दिया था।
यानी दोस्तों हमारा जो सार्वत्रिक गैस नियतांक होता है जी, इसका दोस्तों जो मान होता है वो छः पॉइंट छः सात गुना दस की घात माइनस ग्यारह होता है। दोस्तों सबसे पहले इसका जो प्रायोगिक मान दिया था वो किस वैज्ञानिक ने दिया था वो आपको बताना है। दोस्तों आपको इसको रटना होगा या फिर याद कर रखना होगा, वो दिया था कैवेंडिश ने। यानी दोस्तों हमारा जो कैवेंडिश वैज्ञानिक है उसी ने सर्वप्रथम जी का प्रायोगिक मान दिया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए आज का फिफ्थ क्वेश्चन है, यानी ग्रेविटेशन चैप्टर का जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है उसमें क्या है कि यदि दो द्रव्यमानों के बीच दूरी दो गुनी कर दी जाए तो उसके बीच का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो हो जाएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी दोस्तों आपको पता होगा कि जो हमारा गुरुत्वाकर्षण बल होता है उसका जो फॉर्मूला होता है वो G M one M two upon में आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि जो एफ व्युत्क्रमानुपाती होता है वो आर स्क्वायर के होता है। तो यदि दोस्तों आर को अपन क्या करते हैं कि दो गुना कर देंगे, यानी दोस्तों यहाँ पर अपन टू कर देंगे तो इसका स्क्वायर हो जाएगा हमारा चार, यानी ये हो जाएगा हमारा बल एक चौथाई। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब देखते हैं आपके लिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। दोस्तों छठवें क्वेश्चन में आपको क्या बताना है कि जो गुरुत्वीय द्रव्यमान होता है दोस्तों निम्न के समानुपाती होता है। दोस्तों हमारा जो गुरुत्वीय द्रव्यमान होता है वो आपको बताना कि गुरुत्वीय क्षेत्र के समानुपाती होता है या गुरुत्वीय बल के या गुरुत्वीय तीव्रता के। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी तो गुरुत्वीय द्रव्यमान या अपने अपने इसको बोल सकते हैं भार। दोस्तों जो भार होता है वह गुरुत्वीय क्षेत्र, गुरुत्वीय बल एवं गुरुत्वीय तीव्रता तीनों के ही समानुपाती होता है। यानी दोस्तों तीनों का मतलब एक ही है। यानी दोस्तों यदि जी का मान बढ़ेगा तो दोस्तों तीनों का मान ही बढ़ेगा, और यदि जी का मान बढ़ेगा तो हमारा भार भी बढ़ेगा। तो इसी प्रकार से दोस्तों जो गुरुत्वीय द्रव्यमान होता है वो तीनों के समानुपाती हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर दूर स्थित एक केजी के द्रव्यमानों के बीच लगने वाला गुरुत्वीय बल है। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि जो एक केजी के दो द्रव्यमान है वो एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर रखे हुए हैं, तो उनके बीच में जो हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स होगा वो कितना होगा। दोस्तों आपको पता होगा ग्रेविटेशनल का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा G M one M two upon में आर स्क्वायर होता है। यहाँ पर आपको दोस्तों दोनों का जो द्रव्यमान है वो एक एक के जी दिया हुआ है और दूरी भी एक के जी दी हुई है, तो इसका मान तो हो जाएगा एक, और जो हमारा एफ is equal to हो जाएगा वो हो जाएगा जी, यानी जो बल होगा वो गुरुत्वीय नियतांक के बराबर हो जाएगा। और ये होता है हमारा छः पॉइंट छः सात पाँच गुना दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन है। दोस्तों इस मान को आप याद रखना, ये डायरेक्ट वैसे वैसे भी पूछ लिया जाता है कि सार्वत्रिक नियतांक का मान क्या होता है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी यदि द्रव्यमान भी एक के जी हो और उनके मध्य की दूरी भी एक मीटर हो तो जो बल लगेगा वो हो जाएगा छः पॉइंट छः सौ पिचहत्तर गुना दस की घात माइनस ग्यारह न्यूटन। अब आपके लिए आठवां क्वेश्चन है।
आठवें क्वेश्चन में आपको पूछा गया कि यदि पृथ्वी घूर्णन करना बंद कर दे तो जी का मान भूमध्य रेखा पर बढ़ जाएगा, समान रहेगा, घट जाएगा, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको क्या बताना है कि जो हमारी पृथ्वी है यदि यह रोटेट करना बंद कर दे तो आपको जो इक्वेटर लाइन होती है हमारी ये वाली, यानी दोस्तों ये जो पोल होते हैं और ये इक्वेटर लाइन होती है, तो इस इक्वेटर लाइन पर आपको बताना है कि जी का मान किस प्रकार से चेंज होगा यदि यह रोटेट करना बंद कर दे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी बढ़ जाएगा। क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि रोटेशन के कारण जो गुरुत्वीय त्वरण पर जो प्रभाव पड़ता है वो होता है हमारा जो प्रभावी त्वरण होता है वो G minus omega square R cos phi होता है। तो दोस्तों यहाँ से अपन देखते हैं कि यदि ओमेगा का मान अपन कम जीरो कर देंगे तो दोस्तों जी का मान बढ़ जाएगा, यानी कि दोस्तों इसके अंदर से घटने वाला जो पार्ट है वो हमारा हो जाएगा जीरो, यानी कि दोस्तों जो जी डैश का मान हो जाएगा वो हमारा मैक्सिमम हो जाएगा, यानी कि बढ़ जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नाइन्थ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा तथ्य यह प्रदर्शित करता है कि पृथ्वी पर एक बल कार्य करता है जिसकी दिशा सूर्य की ओर होती है। दोस्तों आपको बताना है कि यानी चार आपको स्टेटमेंट दिए हुए हैं, तो दोस्तों आपको बताना है कि कौन सा कथन यह बात कहता है कि जो हमारा पृथ्वी है दोस्तों उस पर एक बल लगता है सूर्य की ओर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर जो परिक्रमण करना होता है, यानी दोस्तों हम जानते हैं जो पृथ्वी है वो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है। दोस्तों यही प्रदर्शित करता है कि हमारा जो पृथ्वी पर एक एक बल लगेगा वो होता है केंद्र की ओर, यानी सूर्य की ओर। और दोस्तों ये बल कौन सा होता है, ये होता है अभिकेंद्रीय बल। क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि यदि कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु के चारों ओर वर्तीय गति कर यानी परिक्रमा कर रही है तो उसे अभिकेंद्रीय बल की आवश्यकता होती है, वह अभिकेंद्रीय बल अंदर की ओर होता है। तो इस प्रकार से जो परिक्रमा वाला परिक्रमण वाला जो तथ्य है वो यह प्रदर्शित करता है कि जो इस पर जो फोर्स लग रहा है वो सूर्य की ओर एक फोर्स लगता है पृथ्वी पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब आपके लिए आज का टेंथ क्वेश्चन है और दसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि यदि गुरुत्वीय प्रभाव कम हो तो निम्न में से कौन सा बद, बल बदलेगा। यानी दोस्तों आपको बताना है कि जो यदि ग्रेविटी यानी जो गुरुत्वीय प्रभाव है यदि जी का मान यदि कम कर दें तो दोस्तों श्यान बल कम होगा बदलेगा, या जो हमारा उछाल बल होता है आर्किमिडीज का ये बदलेगा, या स्थित विद्युत बल, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। क्योंकि दोस्तों हमारा जो उत्प्लावन बल होता है यानी आर्किमिडीज का उछाल बल होता है दोस्तों उसका जो फॉर्मूला होता है वो आपने पढ़ा होगा वी रो जी होता है। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि इसका जो मान होता है वो गुरुत्वीय पर निर्भर करता है। यदि यदि गुरुत्वीय प्रभाव कम होगा तो दोस्तों इसका मान बल का मान भी कम हो जाएगा, यानी कि यह भी बदल जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। बल्कि जो श्यान बल होते हैं और जो स्थिर विद्युत बल होते हैं वो ग्रेविटी पर डिपेंड नहीं करते। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आपके लिए हमारा ग्यारहवा क्वेश्चन है। ग्यारहवें क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है कि परस्पर गुरुत्वीय आकर्षण के प्रभाव में दो समान द्रव्यमान कण त्रिज्या आर के वृत्तीय पथ पर गति कर रहे हैं तो प्रत्येक कण की चाल होगी। यानी दोस्तों आपको बताना कि हमारे दोस्तों जो दो द्रव्यमान कण है उन दोनों का द्रव्यमान समान है। ये दोस्तों एक वृत्तीय पथ पर यानी गति कर रहे हैं और दोस्तों उस मान लेते हैं इसके वृत्तीय पथ की त्रिज्या आर है, यानी दोस्तों इस पथ पर यह वृत्तीय गति कर रहे हैं तो आपको बताना कि इनको जो वेलोसिटी होगी दोस्तों वो कितनी होगी। दोस्तों हम जानते हैं कि यदि दोस्तों ये वृत्तीय पथ पर गति कर रहे हैं तो इससे अभिकेंद्रीय बल की आवश्यकता होगी और दोस्तों ये जो अभिकेंद्रीय बल की जो पूर्ति हो रही है वो होती है इन दोनों के मध्य लगने वाले ग्रेविटेशनल फोर्स से। तो इस प्रकार से इन दोनों के मध्य में जो हमारा यानी दोस्तों इनको आवश्यक अभिकेंद्रीय बल है वो इनके मध्य दोस्तों जो गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है जी एम एम अपॉन में आर स्क्वायर है, इससे यानी पूर्ति हो जाएगी। दोस्तों इनके मध्य की जो दूरी हो जाएगी यहाँ पर दोस्तों आर और are to are हो जाएगी। यदि टू are का यदि अपन स्क्वायर करेंगे तो हमारा हो जाएगा फोर are square है और इनके मध्य जो अभिकेंद्रीय बल हो जाएगा वो हो जाएगा एम वी स्क्वायर अपॉन में आर. यानी दोस्तों इसको अभिकेंद्रीय यानी कि मध्य की दूरी कितनी हो गई हमारी ये आर ये are to are और टू are का स्क्वायर करेंगे तो हमारा हो जाएगा फोर are square. तो यहाँ से यदि अपन इसको आगे सोल्व करेंगे तो दोस्तों एक आर से एक आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, एम से एम कैंसिल हो जाएगा और फिर दोस्तों यदि अपन वी का मान निकालते हैं तो हमें वन अपॉन में टू और रूट में जी एम अपॉन में आर प्राप्त होता है, क्योंकि दोस्तों यदि चार का रूट करेंगे दो तो ये तो बारह जाएगा और कोष्टक में बच जाएगा हमारा जी एम अपॉन में आर. तो इस प्रकार से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। आपको बारहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दो द्रव्यमानों एम वन तथा एम टू जिनके बीच दूरी आर है, इनके बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल एफ सूत्र यानी K M one M two upon R square से दिया जाता है, तो के का मान। दोस्तों आपको बताना है कि जो हमारा सार्वत्रिक गैस नियतांक जी होता है यानी दोस्तों वो बताना है कि किस पर डिपेंड करेगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी दोस्तों वह केवल मात्रक पद्धति पर ही डिपेंड करता है और दोस्तों यह माध्यम पर डिपेंड नहीं करता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। याद रखना जो हमारा गुरुत्वीय नियतांक जी होता है उसका मान दोस्तों केवल मात्रक पद्धति पर ही डिपेंड करता है। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवें क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि पृथ्वी का एक उपग्रह एक समान वी वेग से वृत्तीय कक्षा में परिक्रमण कर रहा है, यदि अचानक गुरुत्वाकर्षण बल समाप्त हो जाए तो उपग्रह, यानी दोस्तों आपको बताना कि कोई हमारा पृथ्वी के चारों ओर कोई उपग्रह है वो we velocity से गति कर रहा है। दोस्तों आपको बताना कि जो विकेंद्रीय बल है वो अचानक से नष्ट हो जाए, समाप्त हो जाए, तो आपको बताना कि वह उसी कक्षा में यानी परिक्रमा करता रहेगा या दोस्तों वह स्पर्श रेखा के अनुदिश वी वेग से गति करता रहेगा या वेग में वृद्धि होकर गिर जाएगा या मूलतः अक्ष के किसी बिंदु पर विराम स्थिति में आ जाएगा। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी कक्षा के स्पर्श रेखा के अनुदिश दोस्तों वही वेलोसिटी से गति करता रहेगा, क्योंकि दोस्तों यदि इसका जो हमारा आकर्षण बल है यानी दोस्तों गुरुत्वाकर्षण बल है यदि वो समाप्त हो जाएगा तो इसको आवश्यक अभिकेंद्रीय बल नहीं मिल पाएगा और अभिकेंद्रीय बल नहीं मिल पाएगा दोस्तों यह वृत्तीय गति नहीं करेगा। तो दोस्तों जड़त्व के कारण वह इसकी वेलोसिटी के डायरेक्शन दोस्तों अपन जाते हैं स्पर्श रेखी होती है, तो जड़त्व के कारण वह अपनी इसी डायरेक्शन में गति करने लग जाएगा, यानी कि दोस्तों वर्तीय गति करना बंद कर देगा। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी यह कक्षा के स्पर्श रेखा के अनुदिश वी वेग से गति करेगा। अब आपका आज हमारा चौदह चौदह का क्वेश्चन, इसमें क्या दिया हुआ है कि उपग्रह में भारहीनता का कारण है, यानी दोस्तों आपको बताना है कि हमारा जो पृथ्वी है इसके चारों ओर जो उपग्रह गति करते हैं यानी परिक्रमा लगाते हैं, तो इसके अंदर दोस्तों भारहीनता होती है वो किस कारण होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी उपग्रह की सतह पर शून्य प्रतिक्रिया बल। क्योंकि दोस्तों इस पर जो दोस्तों हमारी ग्रेविटी लगती है वो दोस्तों इसको जो आवश्यक विकेंद्रीय बल होता है उसके अंदर पूर्ति हो जाती है और इसके कारण इसकी सतह पर दोस्तों जो प्रतिक्रिया बल होता है वो हमारा शून्य हो जाता है। यानी जो तो ग्रेविटी होती है यानी ग्रेविटेशनल फोर्स होता है दोस्तों वो तो अभिकेंद्रीय बल के रूप में काम में ले लिया जाता है और इस पर अन्य और कोई भी उपस्थित नहीं होता है, यानी प्रतिक्रिया बल हमारा शून्य हो जाता है। इसी के कारण यहाँ पर भारहीनता के कारण बन जाता है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज के पंद्रहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ आपको कि पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का भार होता है। दोस्तों हमारा जो अर्थ होती है इसके सेंटर पर आपको बताना कि कोई भी यदि वस्तु है उसका जो भार होगा वो कितना होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, क्योंकि हम जानते हैं भार होता है हमारा एम जी और हम जानते हैं दोस्तों हमारा जो पृथ्वी होती है उसके केंद्र पर जो ग्रेविटी यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है वो जीरो होता है, और यदि गुरुत्वीय त्वरण का मान जीरो होगा तो हमारा भार भी क्या हो जाएगा जीरो। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए सोलहवां क्वेश्चन है, सोलह के क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पृथ्वी के से वायुमंडल संबंध होता है। दोस्तों हमारी जो पृथ्वी होती है इसके चारों ओर एटमॉस्फेयर पाया जाता है। दोस्तों ये किस कारण पाया जाता है वो ये आपको बताना है कि वायु द्वारा, गुरुत्व द्वारा, बादलों द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी जो दोस्तों पृथ्वी के चारों ओर जो एटमॉस्फेयर पाया जाता है वो पाया जाता है गुरुत्व के कारण है, क्योंकि दोस्तों हमारे जो अणुओं की दोस्तों जो गतिज ऊर्जा होती है गैस के अणुओं की दोस्तों इसकी इनकी एनर्जी इतनी नहीं हो पाती है कि दोस्तों ये यहाँ पृथ्वी से पलायन कर सकें, क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं पलायन वेग का मान होता है हमारा रूट टू आर जी होता है। यो हम जानते हैं पृथ्वी के लिए दोस्तों ग्रेविटी का मान यदि अधिक होगा, जहाँ पर ग्रेविटी का मान अधिक होगा उससे अधिक पलायन वेग की आवश्यकता होगी, और इसके अणुओं के अंदर इतनी वेलोसिटी नहीं होती है कि यहाँ से पलायन कर सके, क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटी के कारण इसका पलायन वेग का मान अधिक होता है तो यहाँ से पलायन नहीं कर पाती और ये जो गैस है वो यहीं पर बनी रह जाती है और हमारा एटमॉस्फेयर बन जाता है। तो इस प्रकार से जो वायुमंडल संबंध होता है वो होता है गुरुत्वीय के कारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आपके लिए सत्तरवा क्वेश्चन है। सत्तरवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दो वस्तुओं के मध्य गुरुत्वीय बल एफ जी निर्भर नहीं करता।
यानी दोस्तों हमारी जो दो वस्तु हैं इसके मध्य जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है एफ जी, वह दोस्तों किस पर निर्भर नहीं करता। वो आपको बताना है कि द्रव्यमानों के योग पर या द्रव्यमानों के गुणनफल पर या गुरुत्वाकर्षण नियतांक पर या द्रव्यमानों के मध्य की दूरी पर। दोस्तों हम जानते हैं जो ग्रेविटेशनल फोर्स का फोर्स का जो फॉर्मूला होता है वो जी एम एम अपॉन में आर स्क्वायर होता है। दोस्तों यानी यह गुणनफल पर भी निर्भर करता है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी पर भी निर्भर करता है और मध्य दूरी आर पर भी निर्भर करता निर्भर करता है। बल्कि दोस्तों इनके मध्य का जो योग है, द्रव्यमानों का योग है दोस्तों, उस पर यानी यह निर्भर नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि यदि पृथ्वी तल से एच ऊंचाई पर जी का मान उतना ही परिवर्तित होता है जितना कि पृथ्वी के अंदर एक्स गहराई पर, तो आपको बताना है कि एक्स एवं एच के मध्य क्या संबंध होना चाहिए। दोस्तों हम जानते हैं कि यदि अपन पृथ्वी से दोस्तों एच ऊंचाई पर जाते हैं तो दोस्तों जो जी का मान यानी परिवर्तित होता है हमारा जी डैश होता है वो होता है हमारा जी माइनस के टू एच अपॉन में आर होता है। और दोस्तों यदि अपन एक्स गहराई में जाते हैं तो जो जी का मान होता है वो एक्स अपॉन में आर होता है। और दोस्तों यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि गहराई पर जाने पर एवं ऊंचाई में हाइट में जाने पर दोनों में यानी कि दोस्तों दोनों का मान समान है। तो यदि दोस्तों इन दोनों का मान समान है तो दोस्तों इसकी मान समान होने के कारण टू एच एवं एक्स का मान भी दोस्तों बराबर होना होगा, तभी दोस्तों ये हमारे दोनों मान बराबर होंगे। और आपको दिया हुआ है कि कि ऊंचाई पर एवं गहराई पर दोनों पर इनका मान समान परिवर्तित होता है। तो इसका कारण मतलब ये हो जाएगा कि दोस्तों हमारा टू एच है वो एक्स के बराबर हो जाएगा, यानी दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी दोस्तों एक्स is equal to हो जाएगा टू एच, क्योंकि दोस्तों हमारा G minus two H upon में जो यानी आर है वो आपको दिया हुआ है कि जी माइनस एक्स अपॉन में आर के बराबर है। यदि दोस्तों ये जो मान बराबर है तो उसके लिए x का मान आपका टू एच के बराबर होना चाहिए, यानी x का मान टू एच के बराबर होगा तभी हमारे दो मान बराबर होंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब आपके लिए आज का हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है। उन्नीसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि आपको दो ग्रहों के औसत घनत्व समान है परंतु त्रिज्याएं आर वन तथा are to हैं। यदि इन ग्रहों पर गुरुत्वीय त्वरण जी वन व जी टू हो तो जी वन एवं जी टू is equal to होगा। यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि दो ग्रह हैं उसका जो घनत्व है डेंसिटी है वो इक्वल है और उनकी जो दोस्तों रेडियस है वो डिफरेंट है। तो आपको बताना कि जो हमारा गुरुत्वीय त्वरण होगा उनका जो रेशियो होगा वो कितना होगा। दोस्तों हम जानते हैं जो गुरुत्वीय त्वरण का जो फॉर्मूला होता है जी इज इक्वल टू एक फॉर्मूला तो होता है हमारा जी एम अपॉन में आर स्क्वायर होता है और दोस्तों इसका जो दूसरा फॉर्मूला होता है वो चार बटे तीन पाई जी रो आर होता है। दोस्तों हमें क्या दिया हुआ कि दोस्तों घनत्व समान है। दोस्तों यदि घनत्व समान है तो हमें लेना होगा कि जो जी समानुपाती हो जाएगा वो आर के हो जाएगा। यानी दोस्तों ये यदि हमारा कांस्टेंट है तो हम जानते हैं ये भी कांस्टेंट होता है, ये भी कांस्टेंट होता है, तो इस प्रकार के जो जी होगा वो हमारा आर के समानुपाती हो जाएगा। यदि दोस्तों आपको इस क्वेश्चन में दिया होता है कि द्रव्यमान हमारा समान है, यदि द्रव्यमान समान होता तो उस कंडीशन में हमारे इसका जो राइट आंसर हो जाता वो दोस्तों हमारा दूसरा होता, वो होता हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला। बल्कि यहाँ पर हमें क्या दिया हुआ कि जो जी है वो आर के समानुपाती है, तो इसके कारण हमारा जी वन अपॉन में जो जी टू हो जाएगा वो आर वन अपॉन में are to हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यदि दोस्तों आपको एम दिया हुआ तो अपन उस कंडीशन में लेते कि जो जी हो जाएगा वो आर स्क्वायर के समानुपाती होता, लेकिन यहाँ पर आपको क्या दिया, आपकी घनत्व समान है, यदि रो समान है तो अपन को इस फॉर्मूले का यूज करना होगा और इसके अंदर अपन में दिया हो कि जो जी है वो आर के समानुपाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवें क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है कि कृत्रिम उपग्रह में सरल लोलक का आवर्तकाल होता है। यानी दोस्तों हमारा जो कृत्रिम उपग्रह होता है उसके अंदर जो आवर्तकाल होता है वो कितना होता है। दोस्तों आपको पता होना चाहिए जो आवर्तकाल का जो फॉर्मूला होता है वो root pi root L upon में जी होता है। दोस्तों यहाँ से अपन देखते हैं कि दोस्तों ये जो आवर्तकाल है वो जी के व्युत्क्रमानुपाती है और हम जानते हैं दोस्तों जो कृत्रिम उपग्रह होते हैं यानी दोस्तों उपग्रह के अंदर भार तो होती है, दोस्तों यहाँ पर जी का मान शून्य होता है। यदि दोस्तों यहाँ पर अपन जी का मान जीरो रखेंगे तो हमारा जो आवर्त का मान होगा वो हमें अनंत निकल कर आ जाएगा, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी कृत्रिम उपग्रह होते हैं वहाँ पर एक सरल लोलक का जो आवर्तकाल होता है वो होता है हमारा अनंत, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आपके लिए हमारा आज का इक्कीसवां क्वेश्चन है। इक्कीसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि जब किसी पिंड को भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर ले जाते हैं तो इसका भार, यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि कोई वस्तु है इसको इक्वेटर से दोस्तों भूमध्य पर ले जाया जाता है, तो आपको बताना है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान किस प्रकार यानी भार किस प्रकार से चेंज होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, क्योंकि दोस्तों आपको पता होना चाहिए जो हमारा दोस्तों जो पोल होते हैं ध्रुव होते हैं वहाँ पर दोस्तों गुरुत्वीय त्वरण का मान इक्वेटर की तुलना में अधिक होता है। तो यदि अपन इस यहाँ से यहाँ पर जाएंगे तो दोस्तों गुरुत्वीय त्वरण के मान बढ़ने के कारण इसका भार भी बढ़ जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आपका बाईसवां क्वेश्चन है। बाईसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक गेंद ऊपर की ओर फेंकी जाती है और यह परवलयाकार पथ पर गमन करते हुए पृथ्वी पर लौट आती है, तो निम्न में कौन अचल रहेगा। यानी दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है कि एक बॉल है, इसको अपवर्ड थ्रो किया गया है और यह पैराबोलिक पाथ के द्वारा पृथ्वी पर पुनः लौट आती है, तो आपको बताना है कि इस गति के दौरान इसके अंदर कौन सी राशि नियत रहेगी यानी अचल रहेगी। तो हमें ऑप्शन दिया हुआ है गेंद की गतिज ऊर्जा, गेंद की चाल या वेग का क्षैतिज घटक या वेग का ऊर्ध्वाधर घटक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी इस गति के दौरान दोस्तों हमारा जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वेलोसिटी का, यानी वो होता है हमारा you cos theta. दोस्तों वह पूरी गति के दौरान कांस्टेंट रहता है, नियत रहता है, यानी कण यहाँ पर होता है तो भी इसकी जो क्षैतिज वेलोसिटी का मान you cos theta रहेगा और यहाँ पर रहेगी तो भी you cos theta रहता है। बल्कि दोस्तों हमारा जो इसका ऊर्ध्वाधर घटक होता है वेग का यू को you sine theta होता है। दोस्तों यह गुरुत्वीय त्वरण जी के कारण क्या होता है कि रेगुलर चेंज होता रहता है और यहाँ पर यानी उच्चतम बिंदु पर इसका ऊर्ध्वाधर घटक का मान शून्य जाता है। तो इसके कारण दोस्तों इसकी गतिज ऊर्जा भी चेंज हो जाएगी और इसका चाल भी चेंज हो जाती है और ऊर्ध्वाधर घटक भी चेंज होता है। जो हमारी अचल राशि होती है वो होती है ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी इसका वेग का क्षैतिज घटक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब हमारा छब्बीसवां क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है कि जब कोई कण एक समान वर्तीय गति करता है तो उसमें होता है, यानी दोस्तों आपको बताना है कोई एक पार्टिकल है वो मूव कर रहा है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन से, तो आपको बताना है कि जो हमारा वेग और त्रिज्या होती है वो किस प्रकार से होती हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा जो हमारी वेलोसिटी होती है वो उसकी डायरेक्शन है जो हमारी ये सर्किल होता है इसकी स्पर्श रेखा के अनुदिश होती है, और बल्कि दोस्तों हमारी जो त्रिज्या होती है यानी एसिलरेशन होती है उसकी डायरेक्शन त्रिज्या के अनुदिश के अंदर की ओर होती है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि दोस्तों हमारी जो वेलोसिटी होती है वो तो स्पर्श रेखीय होता है, बल्कि जो त्वरण होता है वो होता है त्रिज्यी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी इस स्पर्श रेखीय वेग होता है और त्रिज्यी त्वरण होता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है कि किसी वस्तु को क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर प्रक्षेपित किया गया है तो वस्तु की क्षैतिज परास तथा अधिकतम ऊंचाई का अनुपात होगा। यानी दोस्तों आपको क्या बताया गया है कि कोई एक पार्टिकल है उसको 45 डिग्री के कोण से प्रक्षेपित किया गया है, तो आपको बताना है कि जो हमारी क्षैतिज परास आर है एवं मैक्सिमम ऊंचाई यानी दोस्तों ऊंचाई है एच, इनका अनुपात बताना कितना होता है। तो हम जानते हैं कि दोस्तों हमारा जो क्षैतिज परास आर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है U square sine two theta upon में होता है जी। तो दोस्तों यहाँ पर थीटा का मान यदि अपन 45 रखते हैं तो हमें ये प्राप्त हो जाता है you square upon में जी। और दोस्तों हाइट का फॉर्मूला आपको पता होगा वो होता है U square sine square theta upon में टू जी होता है। इसके अंदर थीटा का मान यदि पे 45 रखते हैं तो एच का मान हमें you square upon में फोर जी प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों अपन आर अपॉन एच का मान निकालेंगे, यानी आर के अंदर एच का भाग देंगे तो हमें प्राप्त होगा चार अपॉन में एक। यानी दोस्तों क्षैतिज परास एवं जो अधिकतम ऊंचाई का जो अनुपात में प्राप्त हो गया वो कितना हो गया चार अनुपात एक। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी आज का अट्ठाईसवां क्वेश्चन है। इसके अंदर क्या दिया हुआ है कि मुड़ते समय कार कभी कभी पलट जाती है, जब यह पलटती है तो सबसे पहले भीतरी पहिए ज़मीन को छोड़ते हैं या बाहरी पहिए ज़मीन को छोड़ते हैं या दोनों एक साथ ज़मीन को छोड़ते हैं। दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी दोस्तों पहले भीतरी पहिए ज़मीन को छोड़ते हैं। दोस्तों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों मान लेते हैं ये गाड़ी है हमारी और ये इस यानी वर्ताकार मोड़ पर घूम रही है। तो दोस्तों अपन देखते हैं इसके जो टायर होते हैं वो ज़मीन यानी सड़क के साथ दोस्तों सटे होते हैं, यानी घर्षण के द्वारा जुड़े होते हैं, तो इनको आपसे का विकेंद्रीय बल मिल पाता है। लेकिन दोस्तों इसकी छत होती है, इसको आपसे का विकेंद्रीय बल नहीं मिल पाता है क्योंकि ये स्वतंत्र होती है, तो इसके कारण इस पर अपकेंद्रीय बल लगता है बाहर की ओर। तो दोस्तों ये ऊपर से तो बाहर की ओर जाने लगती है और इसके टायर घर्षण बल के कारण आपसे का विकेंद्रीय बल मिल पाता है। तो जैसे ही बाहर की ओर होगी तो दोस्तों सबसे पहले इसके अंदर वाले टायर ऊपर उठेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई वाला, यानी कभी कभी कार पलट जाती है तो सबसे पहले उसकी भीतरी पहिए ज़मीन को छोड़ते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें दिया हुआ कि यांत्रिक घड़ी के सेकंड वाले कांटे का कोणीय वेग होगा। एंड दोस्तों आपको पता होना चाहिए जो कोणीय वेग का फॉर्मूला होता है ओमेगा, वो होता है कि तय किया गया कोण और कोण को तय करने में जो लगा समय होता है वो। तो दोस्तों हम जानते हैं जो सेकंड वाली सुई होती है वो एक चक्कर पूरा साठ सेकेंड में पूरा करती है, यानी जो टू पाई एंगल है वो कितने समय में करती है, साठ सेकेंड में। यही हमारी हो जाएगी इसका कोणीय वेग और ये हमारा निकल कर आ जाएगा पाई बट्टे तीस रेडियन पर सेकेंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी जो घड़ी होती है उसकी सेकंड वाले कांटे का जो कोणीय वेग होता है वो होता है पाई बाई तीस। तो दोस्तों याद रखना। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी तीसवा, इसके अंदर क्या दिया हुआ है कि जब वस्तु अचल चाल से वृत्त के अनुदिश गमन करती है तब इस पर कोई कार्य नहीं किया जाता, इस पर कोई त्वरण उत्पन्न नहीं किया होता है, या इस पर बल नहीं लगता, या इसका वेग अचल रहता है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी no work is done on it. तो क्योंकि दोस्तों याद रखना यदि आपको यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन दिया हुआ हो और उसके द्वारा किया गया कार्य पूछा जाता हो दोस्तों वो हमेशा होता है शून्य। क्योंकि दोस्तों यानी जो अभिकेंद्रीय बल होता है वो त्रिज्या के अनुदिश दोस्तों होता है, यानी अंदर की ओर, और दोस्तों हमारा जो कण विस्थापित होता है वो त्रिज्या यानी स्पर्श रेखा के अनुदिश होता है। तो यानी विस्थापन और बल के मध्य दोस्तों यानी 90 डिग्री होने के कारण इन पर जो किया गया कार्य होता है वो हमेशा शून्य होता है। तो जब भी दोस्तों आपको एक अचल चाल से यानी दोस्तों कोई वर्तीय के अनुदिश गमन कर रही है और उसके द्वारा यदि किया गया कार्य पूछा जाए तो हमेशा होता है शून्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी इस पर कोई कार्य नहीं किया जाता। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है कि एक कार उत्तलाकार पुल से गुजरते समय उस पर जो बल लगेगा वह है। यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि कोई एक कार है वो इस प्रकार से उत्तलाकार पुल है, इस पर गति कर रही है, तो आपको बताना है कि इस कार पर कौन सा यानी जो कुल बल लगेगा वो कौन सा लगेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि दोस्तों हमारी जो कार है ये यानी उत्तलाकार पुल पर यदि पार कर रही है, यानी कि ये वर्तीय मोशन में है। और यहाँ पर दोस्तों ऊपरी बिंदु पर अपन देखते हैं कि इसका जो भार होता है दोस्तों वो हमारा एम जी नीचे की ओर होता है और जो हमारा जो एम वी स्क्वायर बल लगेगा उसकी डायरेक्शन होती है बाहर की ओर। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो बल होते हैं वो विपरीत दिशा में होते हैं और जो हमारा इस प्रकार से प्रतिक्रिया बल होगा वो हमारा हो जाएगा M G minus K M V square upon में आर, बल्कि हमें कोई भी ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी बत्तीसवां क्वेश्चन है, इसमें दिया हुआ है।